येस गूद मॉनिंग अभरीवन नमश्कार स्टुदेंट्स अन्लान स्टुदेंट्स लेट में ने ने चैट बॉक्स येस गूद मॉनिंग चलिए बढ़ चलते हैं आगे स्टुदेंट्स आज के सिशन की तरफ 15 और 16 तारिक का आज हम लोग करेंड़ देखने वाले 17 और 18 का तल देख लेंगे हम लोग और बैक टू ट्रैक हो जाएगा पूरा करेंट अफेर्स इसके बाद येडिख बॉर्णी बॉर्णी इसपर्ण वरेच, येडिजियू के देख लेएगारा टेकिन्ट अप्स्यूर ट्रैक मेरर्णीट टेख एजिए ब्लैट व्या च।मूराग ट्सके लिए लेगाद टूराग टेख लेट। वर्टार ट्व्या स्टिए हम लेसे प्या आप चलिए देखते हैं आज 15 और 16 तारी के क्रणड़ेज में क्या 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 इंपॉर्टेंट है स्टुडेंट्स आगे बढ़ने से पहले में बता दू आई एक स्टॉपर्स मंत्रा लॉट्ष वेरियस ओफलाइं कम उनलाइं कोर्स फ़र यूपी एड़ एड़ पेस के लिए सक्षम वीकेंड मेंटर्शिप कोर्स है पंदरा जार रुपे में छे महीने का कोर्स स्टुडेंट्स इंक्लूडिंग टेस्स सिरीज और संकल्प जो आठ फ़र पांस रुपे का है आवाज आ रहे हैं ठीक से लेट मेंगों स्टुडेंट्स इल्ग वाज प्रॉपर या आवाज में दिक्कत है मुझे बता दीए तो यह सक्षम पंटर्शिप पूर्स आप देख सकते हैं पूरा प्रेलम के लिए डिवाइस किया गया अलॉग इडिस एडिटोरियल्स आर अल्स इडिटोरियल्स आर्टिकल्स कवर किया रहे हैं और यह देखिए साफ में स्टुडेंट्स संकल्पैस स्रीज भी लांच किया गया है और अल्स इस विन लांच्ट ऑन प्रार्ण डॉट लाइव वेब पेज यह देखिए बहुत चल्द ही इस मॉबाइल अप्लिकेशन भी आ जाएगा और इन इन इस मन्थ इसल्फ इसल्फ 703-88-99438 and 727663-7094 तो चलिए बढ़ चलते हैं आगे संड़े और मंड़े करने फेस देखने के लिए हमें देखना पड़ेगा कि संड़े को साइंस एंट टेक और इकलाजी इंवारिमेंट की इंपोर्टेंट नीज आते हैं बहुंदू में और वही सबसे जाए नीज रहे आलीजीड सुमानी फेलए के लबस नीज नूटिबूग निकालियीसी टveश जीर टी इंचा कार के लिकलाए असमय मेंध्नित की ऐस बचलते हैं च्यूंदुटरी माँचाह करने चで zmth करनेयों फिंच के लिलेखना में अस्ट केन एपिल्च zerप्णु इंट आप्यक से कर दोब्सेरी होट टोर्फेरी कर अन्युटर्श और यू जाग टॉम महतु लूंटा कि लिए कुट थील्यूद टॉटुटती लाय थे जाय जए लिए लूमीटाज़ बालि टॉटलश्य एपक वोट जागल चूजेकर टॉटुमुटता टॉट टॉट अट्ट बालिट ना are they coming from volcanic eruptions, tell me students, and यहाँ पर मैं बहुत पते की बात बतादू, आप लोगा जो तो लेंच में आराइस पार, sulfur dioxide is a global cooling agent just opposite to carbon dioxide and other other global warming agents, that's it. Two minutes, two minutes. Students in the chat box, क्या अब visible हैं, मुझे बता दिये, chat box में. So, Tonga Island, let's see. Is it visible now, मुझे बता दिये, बच्चा लोग, जिससे के लोगा के बढ़ जाएं. And is the voice also okay, tell me. Is the voice okay, चलिए, तो देखते हैं. Tonga Island eruption happened two years back also. So, Tonga is a island in Pacific Ocean, Polynesia just above New Zealand students, you can see the atlas, Polynesia में ये Tonga Island है, और में बता दू, students, that it's just besides Fiji Island, Fiji is a part of Melanesia, Tonga is a part of Polynesia. Is it player, tell me students, Pairs में आ सकता है, UPSC में इस साथ? तो चलिए, you can see her students, this Tonga Island eruption के बारे माउंट सेंट हेलेंस के साथ comparison किया गया, माउंट सेंट हेलेंस कहां पर है? मैं बता दू, students, आपको टू मिनिटस बस में, यहाँ पर इसी स्लाइड में है, माउंट सेंट हेलेंस से देखिए, location, Seattle के पास है, students. अब बताईये क्या, yes, yes, good morning, good morning, अरे मैंने कुछ नहीं किया भै, थोड़ा बहुत, को सकता दिकते हों बीच में, लेकिना, I suppose this is visible now, let me know in the chat box, students, just persist, I suppose that a technical glitch हो, स्लाइड इस बिसिबल, ओके, ओके, दो मिनिट होड़ कीजिए, आप लोग, students, बस देख रहे हैं, चिंता मत कीजिए, क्या, अब ठीक है, मुझे बताइए, या अभी भी दिकते हैं, जीवन में, बताइए, students, now, is it fine, yes, yes, just wait for a couple of minutes, I suppose it's fine now, भी ठीक है, देखिए, आप लोग की persistence ने, perseverance ने, और patience ने, क्या रंग दिखा दिये, देखिए, सब ठीक हो, चला, let's proceed towards the session, students, ही रेखिए, Tonga Island, is it a part of Polynesia, tell me, students, ही रेखिए, Polynesia का part है, और उसी के बारे में, ये देखिए, news आया, students, stumpled acid emissions, वहां से जो हुए थे, stumpled acid emissions, मैं बता दू, जो, it's a global cooling agent, मैं बार पार reiterate करना हूं, इसका मतलब इस बारे में आएगा, मैं बता दू, students, okay, और, okay, यानि मेरा चेहरा देखिए, आप लोग का दिन शुरू नहीं होगा, चलिए, आए, देखिए, let's proceed, students, तो ये तेखिए, Tonga Island is a part of Polynesia and Mount St. Helens, Rocky Mountains में students, just Washington State के पाफ में, Washington State और Oregon State अब दे सकते हैं, यहां पर Seattle करके एक famous city student, Seattle, yes, very famous volcanic eruption of Mount St. Helens happened in 1983, इसा रोग, और उसके बाद, Mount St. Helens के अरप्शन के बाद, earthquake भी आया था, landslide भी आया था, एक sad disasters, ठीक है, तो उसी से comparison किया गया, यहां पर आप देख सकते हैं, the same thing has been compared out here, in this, the Hindu sniper talk, this of Sunday, यह देखिए, and also apart from this, Grandin Express में, ये मंदुक्वाइ has to build, one year after volcanic blast of Pacific Island Nation's reefs still silent, this is the same thing, the Tonga Island के बारे में, एक साल के बाद, क्या दिख रहा है, थे, volcanic ash blankets the western side of Tonga Tapu Island, Tonga Tapu Island, यह वही है, students, so, बिना किसी हिचक के और बिना किसी जिजग के, लिख लेजे इसे, Tonga Tapu Island is near Tonga Islands, Polynesia, this, take out this, यह पेर्स में आ सकता है, students, मैं बार बोलता हूं, पेर्स आया, UPSC का इस्पिरेंट गया, ठीक है, इतना ज्यादा, पिसले पर factual आया हुआ है, दिस यह पेले, ठीक है, so, Tonga Island के उपर यहीं, नियूसर स्टुदेंट से की, volcanic ash, मुझे बताईए, मुझे एक्जांपल दिजे, students, कौन से ऐसे कंप्रीज यहां, बहुत रिच अग्रिकल्चर है, and उस आयलेंड के उपर, बहुत हवी पॉपलेशन देंटी है, volcanic ash is very rich students, because उसके अंदर, minerals है, inorganic minerals है, जो पृत्वी के अंदर थे, earth crust के अंदर, and that is most suitable for agriculture, yes. So tell me the chat box, which two countries are having such islands, where the major, this, the major reason is volcanic ash has settled down, and it has led to a rise of agriculture and rise of population density in that region, मैं आणसर भी जेजराँ, आपको Jakarta, Java island, yes, Java island of Indonesia, it's based upon volcanic ash, ये रिखिये, and quantum planes, have you heard of quantum planes in Japan, tell me students, ये रिखिये, तो बस ऐसे ही interming करते चलोंगे, ये इस इंडोनेशिया, बिलकुल सही, and Japan, बिलकुल सही, कुशाग ना साही साही से अंसर किया, यसमीन, निखिल, अंजली, जीत, all of you have answered, ठीक है, Hawaii islands में भी हुए है, ठीक है, लेकिन, Indonesia and Japan are classical examples, you can see it here, volcanic ash is out, has spread out है, and agriculture, अब यहाँ पर होगा, students, तो बहुत रेच होगा, ये देखिये, इस जगह पर, यही पहला में उसे, nothing new in this, let's proceed towards the next new students, so this is Mount St. Helens, and I will tell you to just watch the video of Mount St. Helens' eruption on National Geographic, let's proceed towards the second news, Nil Kuringi's sanctuary stays on paper, Nil Kuringi's scientific name is Strobilanthus kundhiyana, have you heard of the students, Nil Kuringi is a plant, Strobilanthus kundhiyana, you can see there, Strobilanthus kundhiyana, yes, have a look, is this plant present in Nil Kuringi's, या इसी की वज़े से Nil Kuringi's, Biosphere Reserve या Nil Kuringi's का, नाम पढ़ा है, Nil Kuringi's Mountains का, 12 years में एक बार ये फ्लावर करता है, ये देखिये, every 12 years, and Strobilanthus kundhiyana, Nil Kuringi's में ही नहीं है, पूरे South India में, यही news है, यहां पर ये देखिये, so it's present throughout, it's present throughout the South Indian Belt, and the sanctuary was planned, Nil Kuringi's sanctuary in Edokki district of Keral, ये देखिये, Edokki district of Keral में ये प्लान किया गया था, it's located South of Nilgiris, तो यहां से के रितना important students, that is Nil Kuringi only found in Nilgiris, no, it's found till the Agasta Mallai Biosphere Reservoir, yes, it's not endemic to Nilgiris, ये यहाद रकियेगा, Strobilanthus kundhiyana, very very important students, ये second news आज का, though Nil Kuringi's one of the, is on the list of protected plants, the proposal for a Nil Kuringi sanctuary in Edokki, remains a distant dream, you can see it here, एक लिए बिए गुण फोट से शिवर्ट देक्ष आपक टॉपिक तो यहां सिखें पिलूम्स का साइटिफिक नें इंपॉर्टॉट और यह इंडिमिक नें इंगिरिव में यह इंपॉर्टॉट इन सुद्र आप पॉर्ट नेख सब्क तुब आप प्र नेख से रोड़ जि See, Sundarbans is located within the jurisdiction of India and Bangladesh, yes. I hope you agree, students, tell me, Bangladesh, in Bangladesh, it is two-third of Sundarbans is present, in India one-third is present, and India has gone on to make it a Sundarbans Biosphere Reserve, you can see it here. The Sundarbans Biosphere Reserve is only present in India, the part present in Bangladesh is not a part of Sundarbans Biosphere Reserve, let me tell you. अच्छा प्रवीन ने पुटब किया कि नीन कुरिंगी को बिहार में भी देखें, भई हो सकता है, अब इन्सान कहां से कहां किस चीज़ को ले गया, कच्छुआ तका गया, अमेरिका से इंडिया तो फिर, पॉज़े की बात छोड़ दीए, ये ट्रेन में ले गया होगा खोई, ठीक है, आई रिखते हैं, सुन्दरमंस Biosphere Reserve, और यहीं सुन्दरमंस जो इंडियन, जो ओवरां सुन्दरमंस का बेल्ट है, उसमें लार्जेस्ट आइलेंड जो है गंगा सागर, ये सागर आइलेंड है, बता दूं आपको, और यहां गंगा सागर मेला लगता मकर संग्रांती पर ने बता दूं आपको, तो एंडिया इंडिया इस ट्राइंड इस बेस्ट, देखे दो, इंडिया थो Biosphere Reserves on the boundaries with other countries, वन इस सुन्दरमंस, वन इस मानस Biosphere Reserve, and in both the Biosphere Reserves, इंडिया is trying its best कि दूसरे देश में भी वो डेक्लियर हो जा, because both Biosphere Reserves are contiguous zones, tell me students, मानस, मानस रिवर के उपर, मानसा गौड़ेस के उपर नाम परा है, बेकी रिवर भी ट्रिबूटरी है, वहाँ पर बेकी और मानस नदी फ्लो करती है, और क्या वो रॉयल भूटान, रॉयल मानस नेशन पार्क भूटान से भी contiguous है, यस, लेकिन अपसोस है, भूटान और बंगलिश डोंट है इनी Biosphere Reserves at present, यहां पर क्या नहीं हुगा है, गंगा सागर मिला लगता है, लेकिन यह देखिए, इनको देखिए, इस इंसान को देखिए, और आपको समझ में आएगा students, कि यहां पर गरीबी है students, poverty is there, you can sit here, and this, आपर इसर क्या और इसने coastal erosion, यह देखिए students, coastal erosion and climate change, yes, coastal erosion, yes, तो मुझे बताईये क्या coastal erosion का एक एक ग्जांपल आया था भी, इस इंसाम, people tell me students, so in Saadhar island, the largest island of Sundarman's belt, the coastal erosion has been the killer of employment and led to poverty in the belt, coastal erosion is caused by natural factors and man-made factors, in Wigingam, it's a man-made factor, but in, in this belt also, it's natural also, natural factors have been accentuated, accentuated, yes, increase, यह रिखिए, how come students, how come it isn't accentuated, because of rise of cyclones, यह रिखिए, cyclone of fun भी आया था, and also rise of sea level, यह रिखिए, sea level, और cyclones, दोनों climate change के कारण, असर परा, इस belt पर यह देखिए, और मैं बता दूँ आपको यहाँ पर students, that coastal erosion पर इस पर मेंसले question आरा, GS paper and geography, yes, what are the causes of coastal erosion, causes and consequences करके आजाएगा, या, do you agree that, the anthropogenic factors have, next to a rise in coastal erosion, comment, 10 marks 150 words, very very important topic students, coastal erosion, तो समुझर जो एरोड करता है वहाँ पर ठीक है, rocks को, on the coast, यह accentuate होगया, increase होगया, natural factors को, और बढ़ावा मिल गया, because of anthropogenic intervention, cyclone आफ़ान भी आया सा, इस में और देखिए, इस इंसान की कहानी देखिए, that, this clearly shows a divide in the country, भने यहाँ टूरिजम पर ग्रे में spot होगा, लेकिन यहाँ को लोग अभी भी गरीबी में रह रहे हैं, यह लगी नहीं रहा है कि three decades back या four decades back से यह आगे बढ़े हैं, पहरों की condition कुछ और है, गाउं की condition कुछ और है, सागर दूप की condition कुछ और है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, आई आगे बढ़ते हैं students next topic की तरफ, तो यह coastal religion कटके study हैं, और आज सकते है students, यहाँ देखिए, एक और भी शब्द यहाँ पुटक किया गए, देखिए, यहाँ पर, इस इंसान से कुछा गया कि आप कहां से आये थे, यह ने कहा, देखिए, सागर, the largest island in सुन्दरबंस, सुन्दरबंस आर्ची पलागो, is not only eroding, but has also become home for many people rendered, homeless by sea erosion on other small islands, और देखिए, दूसरे islands जहाँ पर, इस इरोजन चल रहा है, घोरा मारा island, यह देखिए, घोरा मारा island is just near सागर island in सुन्दरबंस, आर्ची पलागो, यह पेर्स में आ सकता है, याद कर लीजिएगा, खेलिए आगे बढ़ चलते हैं, students, घोरा मारा एंड सागर island are in सुन्दरबंस, next topic, तो डॉल्फिन के अपर टॉपिक है, students, डॉल्फिन, noise pollution, noise pollution affects dolphin's ability to communicate, सो आख की तारिक में मराइन पॉल्फिशन की बात करते हैं न, सो भी ओल्ली टॉक अबाव दा वाटर पॉल्फिशन, यास, सो मराइन पॉलिशन या मराइन अरिया पॉलिशन में क्या noise pollution भी आएगा, मुझे बताईए, यह noise किस कारण से आता है, स्टूरेंट्स मुझे बताईए, पहला, यह देखिए, शिपिंग नेशल्स, शिपिंग नेशल्स, पॉर्ट्रेड, यह देखिए, एंड सेकेंड, नेवी, नेवी शिप्स, और सेकेरिटी, क्या, आर दीज अम मेजर रीजन पॉर, साउंड पॉर्ट्रें न मराइन बेल्ट्स, टेल में, तो देखिए, कुछ दिखा हुआ यहां पर, डॉल्फिन्स बहुत सारे वराइटीज के हैं, जो मराइन एलियास में हैं, अभी रीसेंट औरिस्सा में सेंसर्स की बात शुरू ही थी, रावधी डॉल्फिन हुँ या रावधी डॉल्फिन हुँ या बॉल्फिन हुआ या बॉल्फिन हुआ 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 इस अपर फुम इस तो गंगा इंश दॉल्फिन आप गंगा इंश दॉल्फिन जे फ्रेश वार दॉल्फिन नहीं मुझा पता यह स्टुदेंट्स तो देखिए आपर मराइन पॉलिशन में नॉइस पॉलिशन शिपिंग वेसल्स ने भी शिप्स ठीक है और ये ट्रेट के कारण और ये सेक्रिटी के कारण और इसके कारण स्टुडेंट्स नॉइस अच्छा खासा पैल रहा है और इसी को लेकर ये नूज आया देखते हैं क् और इसके अजपिशन श्वेशन के होता है तुडेंट्स मुझे बताइए ओफ्शोर क्या ये विर्ट बता है जहां पर आफ्शोर द्रिलिंग चल रहा है क्या एक्जाहिए ये देखिए अगर आप ये मिस कर जाये गहना मराइन पॉलिशन मराइन पॉलिशन को आया हुब ह फ्सके सब्सक्राइब टो प्राइब टो अच्छा गासा आपको आपको कीजिए रहें लूसी माच्छी बाइब भाइब टो टॉ कि लोसे टोग्स इदिला रहें आपको देखे वाराइब पॉल्टाइब टो टॉुम्ह पॉल्ट नौस कीजिए तर नॉड़ू इंदेजिए A new study has found that noise generated by human activity makes it harder for dolphins to communicate and coordinate with each other. As the levels of underwater noise increase, these mammals have to shout to each other, देखे खिलान पड़ता है, इंसान की कारण क्या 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 करना पड़ रहा है, जान्वरों को ये रेखी, it added, dolphins are social mammals, very important point, communicate who speaks, this city बजाती है, and clicks, they also use eco-location in order to locate food and other objects, yes, eco का भी इस्तेमाल करते हैं, dolphins, therefore anthropogenic noise coming from large commercial ships, military sonars or offshore drilling can severely impact their well-being, yes, noise pollution impact कर रहा है, dolphins के well-being को, ये बहुत important paragraph है, students, देख सकते हैं, बाटलोस डॉल्फिंग के उपर research किया गया, आप देख सकते हैं यहाँ पर, आईए आगे बढ़ते हैं, findings क्या बताती हैं, देखे हैं आपर, researchers noticed that, what are the consequences of noisy oceans, marine animals are known to use sound to navigate, find food, protect themselves, and as the sound travels faster in water than air, क्या बात है, देखे, कितना physics का concept clear हो रहा आप रहाँ यहाँ पर, देखे, तो देखे इस जग आपर, sound travels faster in water than air, it makes for an important mode of communication, because it can convey a lot of information quickly and over long distances, scientists believe that fish species will lie on sounds during reproductive activities, including mating and mate attraction, and coachee and mate क्या चिए देखे, so this is completely impacted, however, several studies and incidents have shown that sounds made by drilling, commercial shipping and military operations led to disruption of marine life, क्या कहते नेटो गया था, नेटो की अंडर सी ट्रेनिंग होई थी मिल्टरिनियन सी में, क्या कहा जा, वहां की डॉल्फिन को कौन बचाएगा, नहीं, so this is it out here, what the news has come up, in 2020, Australia witnessed one of its worst mass stranding of whales, yes, when around 200 of them died on Tasmania's West Coast researchers suggested that mass strandings are linked to, noise pollution in the oceans, अब तो UPSC अलग से सवाल पूछ देगा, noise pollution को लेकर होगे, बताओं, noise pollution, इंडिया में, noise pollution कम करने की बात कौन देखता है, central pollution control boat, CPCB, सारा काम यही देखता है, overburdened, जैसे UPSC अस्टिरेंट्स overburdened होते हैं, फिलिबस से, और noise, yes, noise pollution, मुझे बताओं, स्टूनेंट्स किस unit के मेजर किया जाता है, मुझे बता दीजे, sound किस unit के मेजर किया जाता है, noise pollution, और कितना safe है, sounds का, decibels में कितना safe है, sound, जो human ears के लिए safe है, उससे कम और ज़्यादा, खतरनाक होता है, मुझे बता दीजे, so this is clearly showing, noise pollution is going to impact the biodiversity as well, yes, तो यह students, तीसरा news आज का, next fourth news लेख सकते हैं, green oasis in mining मेघाले desert gives wings to football dreams, क्या बात है मेघाले की इन वादियों में, football का एक ground, और football खेंटे हुए खिलारी, और बगर में देखते हुए spectators, और पढ़ते हुए हम UPSC aspirants, आई देखते हैं, क्या लिखा हुआ है, a returnal patch of artificial green may not be enough, compensation for मेघाले's, खेलियरियात, यह देखें, खेलियरियात, a hub of black gold business, यानि कोईले का business, यहाँ पर यह रेखिए, K-H-L-I-E-H-R-I-A-T, यह जगा है मेघाले में, नोट कर लिजएगा, खेलियरियरियात, खेलियरियरियात करके एक जगा है, जहाँ coal mining, rat hole coal mining, क्या सुनाएं आपने students, इन बैंड इन दे कंट्री, यह से रेखिए, और यहाँ पर इस्ट जहनतिया हिल्स में, तो गारो खासी जहनतिया हिल्स, G-K-J, West to East Arrangement in मिघाले, दो यू अग्री, टेल में ने चैट्वर्क स्टुदेंट्स, यह decibels है, बिल्कुल और 45 से लेकर 80 decibels तक, शायद इस बेस्ट या सबसे maximum इंडस्ट्री में होता है, वो 80 पर रहता है, minimum means जो इस्टिक्शल प्लेसे और हॉस्पिस के आजपास 45 से 55 decibels तक का कहा जाता है, तो इस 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 मिघाले मिघाले में आप यह पुटब कर से लिए, कि स्पोर्ट से लेकि और सुक्षराइद प्रशाइब के लिए सौट्स के विज प्रसु आइक गरांथंट has a solution of panesia, और मैनी एनें से रते ही रेट होल माईनिंग वह बर्बाद कर दिया, इस बैल्ट को यह देखी, और यहां लिखा भी उगा है कुछ में घाले के बारे में इस जहांतिया है इस दिस्टिक्स फर्स एस्टोर तर्फ फिल्ड सिट्स अब अबंदन रैट होल कोल माइन्स तो यह नहीं है अर्टिफिशल ग्रीन टर्फ डाला गया है अगर्ट बेस्ट्टोर शॉफिशल वबस्ट इस जहांतिया हिसाप अबस्ट जैय। अफिश्टिट्स अपोल चैनल टर्फ जैय। अबार इंडिया इस के लावा राजस्थान भी फेमस है लाइंस्टोन के लिए चलिए आगे बर चलते हैं स्टुडेंट्स यहां से बस इतना ही कापी है यह प्रलीम्स के लिए इंफरमेशन और ख्लेह रियात्क स्टेटियल इस प्रॉट इस प्रोग्राम के बारे मुझे बता दी चैट बॉक्स में इसमें इसमें से इसमें पैसे डाले जाएंगा माइनिं कमपनी डालेंगी और इससे एमपार्मेंट होगा लोकल्स को और ट्राइबर्स को देखी आगे बरते हैं नेक्स टॉपिक दिखते हैं क्या इंपार्मेंट से इस जवबातर पर जोशी मठ अविक्टिम ओ इमालें देवलोप्मेंट और यह सबस्टीन वबातर इस जगाप और यह सबस्ट्रीजन और इस जगाप और यह सबस्ट्रीजन पर इस जगाप दिखते हैं क्यों हुआ है सबसे पीछे कारण क्या क्यों ध्रस गई जमी जमी फिसलती मींस स्लाइड करती लैंड स्लाइड कहते जैसा पॉमन है लेकिन पूरी भास गई है नीचे क्यों कि इसके पीछ एक वज़ा है जो सैंटिस्ट के रहे हैं पंचरिंग ऑफ दा एक्वीफर का मतलब प तो यह क्लासिकल एक रीजने स्टुडेंट्स एंफ्रोपोजलिक इंपक्ट एंटीपीसी के टेब टनल्स बनाए जा रहे था तब कहां गया है कि एक्वीफर पंचर हो गया थे इस बेट में सिस्मिक जोन में है ही पहले से यह देखिए बहुत से रेफेक्टों थे उतरा ख इसे और इंडियन प्लेट यहां कंबाइन कर रहा है वही पर हमालेन माउंटेंस राइस कर रहा है यह देखिए और उसके बाद उसके बाद इसके बाद एंफ्रोजनिक प्रोजेक्ट से लिखे है ही पी पावर प्रोजेक्ट सेकेंड इस रियल सेट डेवलोप्नेंट यह देखिए थार्ड दीफोरेस्टेशन यास पूर्थ दीफोरेस्टेशन प्लास्टिक पॉलूशन क्या लास्ट यह कुछ हुआ था दोजार 21 में मुझे बताईए आसे दो साल पहले ग्लेशल आउटबर्स फ्लर्ट्स लेक मुझे बताईए क्या यह आया था नंदा देवी ग्लेशल से चूट कर इसका मतलब साफ है अगर सवाल आया उत्राखंड या अजर हिमालें स्टेट्स की बारे में आप यह रीजन्स दे सकते हैं यहां पर और पंग्चन होने का मतलब होता है पानी निकल जाना है पानी निकाल दिया गया काम खताम हो गया क्या जरूद है पानी का ऐसे पिछले आपने परहा था कुछ साइंटिस्ट लोग पिलियुनोईश शिकागो युवरस्टी में बैठ कर यह कहा है इस समुद्र से जो पानी एक अट जुक्राइट कर रहा है उसी ुक्राइब का थया हो इससे तो दिक्क्त है वॉटर साइकल बंडर जाएगा क्या जरूद है इसा री लास्ट वीक चाम एंपर अ कहा जाएं गाउं से निकल कर लोग आ रहें शेहरों में क्या बात है मैं पुने शेहर का हाल देख रहा हूं कहां से कहां कंडिशन चला गया है सुबह पांच बजे सारे पांच शे बज़े उठना है अगर ट्राफिक में सारे आठ बज़े सारे आठ बज़ गये तो ना आप आफिस टाइम पे पहुंच पाईएगा ना कहीं जा पाईए देस्टिनेशन पर यह कंडिशन हो गई है इतना इतना तो डेडलाइन से के एक्जाम में नहीं किया आगे इतना कि अभी जीने के लिए किया जा रहा है सोच लिए स्टूडेंट्स आइए आगे बढ़ चलते तो यह क्या टापिक हो जाएगा मुझे बता देंगी जो ट्रेजडी इन दा मेकिंग बॉरायन से बता दो जो ग्लेशल डिपॉजिट्स होते हैं वो जहां कहीं भी हैं वहाँ पर बहुत तरीके से हैंडल करना तो बेर डिपॉजिट्स तूडेंट्स अर उसको तरीके से हैंडल करना जरूरी होता है चलिए आगे बढ़ चलते हैं अगले टापिक की तरफ रीकर्स्ट्रक्टिंग पास डीप वाटर सर्कुलेशन ऑप इंडियन ऊशन तो पता स्टूडेंट्स किसी भी समुदर में देखिए यहां पर किसी भी समुदर में एक डीप वाटर होता है एक सर्फेस वाटर सर्कु चेंजर टीक है जहां पर टेंपरिशमस करता है यह वरी पास्ट चेंज और उसकी यह कासीश्रकुलेशल क्रिश्ट्रक्ट्रेश्टेन टेंसी टीवर करेंट्सेट इसी को लेकर ये दाहिन ने संडे को कवरेज दिया इसका बहुत मस्त आटिकल स्टुडेंट्स कुछ नहीं बात में मालूम चली है यह देखिए थर्मा इलाइन को देखे इमेज देख लिए यहां पर इस थर्मा इलाइन सर्कुलेशन इत इंड इंपॉर्टेंट सर्कुलेश यह देखे लिए यहां पर है यहां ग्रिलेंट के पास में बैल्मार्क स्टेट के पास में वहां सिंक कर रहा है बिकाउज आफ हैविनेस और यह तुन वाटम मीचे में बाटम में इधर आ रहा देखिए इसके अलग लग नेम्स पढ़े हुए मैं बता दो लेकिं यह क्यों कि मेरेडियन पर देखिए आट कर रहा है आप बहुत सारे यहां पर देखिए अटलांटी कोशन में यह मेरेडियन के ऊपर वर्टिकल यह मेरेडियन से पैरलन भूफ करता लग भग पैरलन मेरी डोनियो सर्कुलेशन घट सिट अब सवाल यह है यह न्योस क्या बता रहा है बता दो आटलांटी कोशन का अंड़स्टूड है सब कुछ टैस्थी कोशन कमे ठीक ठाक अंड़स्टूड है इंडियन ओशन का सिर्कुलेशन थर्मो एनाइन अंड़स्टूड नई नहीं है यह देखिएustom में नई findings आई देखने क्या findings आपको कुछ words मालूम चलेंगे इस article में orthogenic minerals are formed in sediments or sedimentary rocks they are in place origin minerals formed in situ in sedimentary rocks are orthogenic minerals देख सकते हैं आप यह word आएगा भी अभी देखिएगा orthogenic minerals form at the earth surface as well as during subsequent burials sedimentary deposits में sedimentary deposits के अंदर अगर कोई minerals पाया गया उसे orthogenic minerals केते हैं यह word आएगा इसी पर research चल रहा था कहां पर seabed पर seabed पर कौन गया था अरे जिसको भी जाने दीजिए भाई ठीक है खाली टाई में जाएगा seabed पर जाकर देखेंगा कि कौन सा mineral है ठीक है कैसे यह हुआ है कैसे वह हुआ है कि रहे किरियोसिटी इस घिपसराइस तो इन्सान कहीं में जा सकता है देखें तो अब यह इंडिया नोशन के उपर का देखेंगे रिसर्च बेए पिंगल रिजन के ऊपर का रिसर्च यहां पर आया हुआ है तो दो सबाव ज़े से एडिस के सामने पहला एक्लांटिक विशन में वाया इस वरी स्ट्रॉंग इन्डिय नोशन में कैसे क्या है स्ट्रॉक्चर और क्या पास था मैरीडोनिय स्र्कुलेशन का तो इन दोनों रिसर्च में एक मैना कंसिक सामने आए स्टॉडेंट्स Atlantic उसमें strong Maridonis acquisition पीछे एक वज़ा है ये देखिए यहाँ पर एक वज़ा है इसका closure इसका closure किसका पनामा का देखिए पहले ये math था students बहुत पहले देखिए इसका मतलब साफ था पहले Pacific and Atlantic were linked इसे पनामा closure hypothesis कहते है और पनामा closure के बाद से Atlantic ocean का circulation और strong हो गया इसी लिए और अबने सर circulation strong हो अबने सर आप पताना क्या चाहरा है आज़े देखते हैं अगर Atlantic ocean का circulation strong होगा students यहाँ पर तो देखिए warm water कहा तक जा रहा है towards greenland towards क्या इसी को मैं बता दू students का इसी मज़र से यहाँ से जो surface ocean current है क्यों बहुत warm होता है North Atlantic drift कहते है इसको सुनाए अपने गल्फ स्ट्रीम के आगे मुझे बताईए और यह साफ साफ इसके वज़र से क्या यह warm waters जो surface water वो भी warm axis इस इस रीचिंग दा मुर्मान्स के सी पोर्ट आफ आर्क्टिक कोशन आफ रश्या यहाँ पर इतना जादा वर्म डप है कि इस आइस फ्री पोर्ट आन दा आर्क्टिक यह जहाँ जहाँ इसके कारण ही यूरोप बसा हुआ है इसके कारण ही यहाँ पर बसे हुए है countries और population यह देखिए यहाँ पर इस जगह पर सो मुझे बताईए because of Panama closure यूरोप और North America का population बस गया यहाँ पर क्योंकि temperatures temperatures इस belt में हाई हो गए यह देखिए moderate high temperatures हो गए और इसी वजह से moderate high temperatures are needed for populations to settle down permanently यह देखिए is it clear tell me the chat box students मुझे बता दिए तो यही यहाँ दिखा हुआ है let's see this देखिए Panama hypothesis states that gradual closure of the Panama seaway between 13 million years ago and 2.6 million years ago led to decreased mixing of Atlantic and Pacific water masses the formation of North Atlantic deep water and strengthening of the Atlantic thermohaline circulation increased temperatures and etc. etc. यह देखि यही यह कहानी है students यहाँ की और यहाँ लिखा हुआ है the scientists have generated an autogenic neodymium isotope record neodymium isotope कहाँ पर है मैं बता दूँ students autogenic अपने अभी परह in situ sedimentary rock on the seabed record from the Arabian sea and reconstructed this Indian ocean record 11.3 million years ago यह देखिए Miosyn era के Prystosyn era के बीच में the record shows the clear shift from the Pacific water dominated deep circulation system towards towards Atlantic dominated system यह देखिए और इसकी कारण क्या इसके पीछे क्या वज़ा है यही देखिए Central American seaway closure यह देखिए यही रीजन बताय जा रहा है इसे पनामा closure hypothesis कहते है इसी वज़ा से Indian और Atlantic Ocean का circulation was strong हुआ था यही है यही है यह topic पूरा ठीक है तो the this the record shows a clear shift from the Pacific water dominated deep circulation system before about 9 million years ago the onset of a modern like deep water circulation system in the Indian Ocean comprising of Antarctic bottom water and northern component water इसका अज़र साफ है पानामा के बाद ही students Indian Ocean में यह current flow करना शुरू की है अफर पौनामा के लोजर नहीं रहता तो यहां पर strong current नहीं रहता इस उस चजगह पर यही यह यह कहा जा रहा है यह अज़ारी आरा के पहले नहीं था अभ़ जाकर है इस चजगह पर ये देखये ये लेफटी देखिये टनिस रैकेट से हिट कर रहा ही देखिए और लेफ्ट हैंड बैक्समें ही बहुत जादा है अड्वांटिज लेफ्टीज इन स्पोर्स आज विकन इमाजिन लेफ्टीज रूल ओवर राइटीज आप देख सकते हैं यह देखिये साफ-साफ यह आटिकल किस पर चाहिए जून्ज में है क्या लेफ्ट हैंडएडनेस तो लिखा हुआ है यस a person is more likely to be a left-hander if one's mother is also left-handed it comes down to your genes there may be genetic influences you are more likely to be a left-hander if your mother is left-handed than if your father is your chances rise to 50% when both your parents are left-handed it all comes down to boys down to genes genetic influences over genotype influencing the phenotype do you agree to any students that is here Michael Devon Michael Devon was a left-arm China man baller Michael Devon's name I remember my first interview in UPSC 2006 2006 में और दिस एयर चीफ वाइस मार्शल मिस्टर सथीशन अंदार का बोड था और मैंने अपने होबी में लिखा था प्लेइंग क्रिकेट मैं सोचता हूं कैसे मैंने क्यों लिख दिया प्लेइंग क्रिकेट उसका दो पूछना शुरू किये चाइना मैं में बॉल कैसे थो करत बॉल कैसे करती है पेपर और प्रेंग दे दिया गया गुगली में कैसे करती है ठीक है वह तक ठीक था फिर आफ कटर एंड लेक कटर उसलिए स्विंग से इट वाज लगी इतना ही नावलिज रहता तो मैं क्रिकेट में रहता नहीं प्लेइंग कर दो आइसे ही खेलते हैं नहीं यह चाइना मैन गुगली यह सब नहीं पता है ठीक है तो गुस्सा दया तो सीरे विकेट में मार भी देते हैं तो यह वरी टॉफ प्वेशन वर आस्ट एट यह और मेरा पहला इंटर्विव था लाइफ का इंपक्ट यह पीसी में दे रहा था मैं टैकल नहीं कर पाय है क्योंकि बाद में मुझे समझ में आया नहीं रखेगा हॉबिस प्रोड टेक्निकल कोईशन सुचे तो आपको लोना है सब्सक्राइब करना है क्लियर है तो आपको लेजर प्लेजर क्यों खेल रहे हैं आपर नॉलेजर इतना घ्यान वह क्रिकेट का भी ग्यान रखिए फ अभिर कहा जाएगा सब कुछ अग्यान रखियं पागल हो जाएगे तो दिक्कत की बात है नहीं टेकली एक सवाल पूछते हैं टेक्निकल तो आपको एंसर करना है थाउड प्लेइट फर लेजर इप्लेटिश्टुड इस फिर लेजर लेकिन मुझे अच्छा लगता है सब खेलना ठीक है और सब मैं बैटिंग कर सकता हूं अच्छा सब कहां बॉल जा रहा है कहां शॉट जा रहा ह यहां फोर जाना नहीं पता है ठीक है आए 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 आगे देखते हैं सुडेंट्स तो यह लेफ्ट एंड राइट हैंडर की बात बाइपेडल लोको मोशन यह सब यहां लिखा है नथिंग अलसे नीडेल यहां पर रस जैनेटिक्स की बात है आए आगे बढ़ते हैं अग कोडर पाटिसिपशन का यह देखिए तो यह देखिए यहां पर इस पशू सक्षी प्रोजेक्ट एंपावर्ड वुमन और चेंज़ फेस ऑफ बेसिक लाइफ स्टॉक करें रूरल अरिया क्या बात है वेट्मेरी साइंसेज में ऐसे भी बैस्टर और वेट्टरी हैं किसी जानवर का अच्छा नहीं मिला तक जानवर की डॉक्टर बन गया यहीं तो कंसेट है यहीं इंडिया मुझे बताईए तो यह साफ साफ दिखा रहा है देखिए मैं बतातों डिस्क्रिमिशन बहुत ज़्यादा है जॉब्स को लेकर इंप्लाइमेंट में नहीं आपको जो पीछे का ब्रांच मिला जा अच्छा वो नहीं मिला तब जाकर यह लिया है तो यह देखिए इस जगह पर यह कहां लिं अनिमल अस्वेंटरी एंड अलाइड अक्टिविटीज दियू अगरी टेल में स्टुडेंट्स क्या निंग दिस यह कमेंटी पर्टिसिपेशन है चेंज कर रहा है जारकन का यह देखिए जारकन में कुछ नहीं होता है कहीं कुछ नहीं होता है वैसे तो ओके जारकन की बा इस देख सकते हैं आप यह गूट्स और शीप और इन सारे जानवरों के लिए लिए लिखा गया मौटाल्टी रेट्स कम हो गई है पर अब जरूरी है ऐसे डॉक्टर दीदीज परशू सखी प्रजेक्ट में पताए क्यों क्योंकि अभी क्या लंपी स्किन डिजीज आया थ स्टुडेंट्स मिशे बताइए चैटल का डिजीज मिशे बताइए स्टुडेंट्स तो यही है यहां पर चलिए आगे बढ़ जाएं सुडेंट्स नक्स्ट टापिक की तरफ तो वैल्यू अदिशन कर लिएगा यहां पर यह कमिटी पाटिस्पेशन का इंटरेशनल तो आ गया स्टुडेंट्स न्यूज यहां पर यह देखिए तो वर्ल्ड इकनामिक फोरम माइकल श्वाब ने शुरू किया थे जर्मन प्रोफेसर में पी देखिए सारी क्लास श्वाब ने शुरू किया थे 1973 की बात है इस प्रोफेसर का थे प्राइस का हिस्सा है मुझे बताईये यह देखिए प्रवाइब प्रवज और यहां लिखा हुआ है यह ग्लाज श्वाब क्यों फेमस ही इनने स्टेकोडर का का इनने यह कंसेट दिया था थेरी अप सेकोडर कटलिसम अधननेस श्वाब का बातनेस्टॉटर केंश गांटर बातन किया आप से कंपनीश का पान राल्य। creation ये देखिए, by taking into account the needs of all the stakeholders and society at large, इसी इसी तो राइस किया corporate social responsibility, do you agree students in the chat box that we know, CSR, as per the companies like 2013 amendment, CSR कितना amount invest करना है, और क्या limits है, कितने profit पर invest करना है, companies के मुझे chat box में लिखकर बता दीजे, so this is a type of more economic, sorry, more responsible capitalism, stakeholder capitalism, 1971 में, इसी में found किया, 1973 से इसकी meetings चल रही है, World Economic Forum has envisioned as a forum that would bring shop's vision of capitalism to life by engaging with, engaging with foremost political and business leaders, governments आती है, corporates आते हैं, सब को यहां आता है, यह देखिए, it's funded by partnering corporations ही रेखिये, they are generally global enterprises, with annual turnover greater than 5 billion dollars, सब बड़े-बड़े companies, बड़े-बड़े लोगों की बात है, हम लगे पर सकते हैं, इसे ही देखिये, so this is it, the reason behind choosing Davos as location for annual meet, Davos as sky resort and the annual host of WEF meeting is friend town located on the lap of the Swiss Alps से रेखिये, and मैं बता लूँ आपको that World Economic Forum क्या कुछ reports publish करता है, तो कौन से reports publish करता है अभी chat box में आपनों बताई हो मुझे, चलिए आगे बढ़ जाएं students, next topic की तरफ, China and Bhutan agree to push forward border talks, China, Bhutan, India, Trijunction, Dolan, Plateau, यही नूज में था, आज से पांस साल से नूज में चल रहा है, भुटान और चाइना में controversy चल रही थी इंडिया के neighborhood में यह देखिये, and इसी controversy के solve करने दोंदेश अब प्राई कर रहे हैं, यह हमें solve कर लिया जाए, आए देखते हैं, कहां की बात है, यह students, तो इस जगह की बात है, यह देखिये, हाँ भुटान है, और यह देखिये, Chubi Valley है, चाइना का, सुना होगा आपने, तो यही पे disputed regions में भुटान और चाइना अग्री करें, 2021 में agreement हुआ था, three step road map for expediting the भुटान-चाइना boundary negotiations, और आप देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ places note किया गया है, कुछ places है, जिसके पर discussion चल रहा है दिखते हैं, दो नाम and areas along the Russian borders of भुटान and near India, चाइना भुटान ट्राइजंक्शन and जाकर लूँ यह रिखिए, यह places नोट कर लिए, भुटान, जाकर लूँ पासब लूँ यह रिखिए, यह कौन से countries के border पर हैं, और साथ में सक्तेंग sanctuary यह देखिए, सक्तेंग sanctuary, यह अरुनाचल प्रदेश के border पर हैं, यह देखिए, सक्तेंग sanctuary, very important students यह देखिए, जेंडर gap इंडेक्स, network readiness इंडेक्स, cyber security इंडेक्स, global risk report, yes, got it, global competitiveness इंडेक्स ठीक है, ओके, तो चलिए, बिल्कुछ सही आपने put up किया, students, इसमें network readiness इंडेक्स भी डाल दीएगा, important है, और cyber security report भी डाल दीएगा, यह important है, students, risk report तो अभी परसो ही, यह इसी last week, one week में आया है, यह देखिए, यहाँ पर location note कर लिए, जाकर lung, पासम, lung, सक्तेंग, sanctuary, Bhutan, China, India, tri-junction, very, very important, सक्तेंग, यहाँ पर है, और उन्हाजर प्रदेश के boundary पर, यहाँ पर, यह देखिए, that's it, तो इसी पर discussion चल रहा, इंडिया and its neighborhood में value edition आप पर सब्सक्राइश था, ठीक है, तो यही हैं news students, इस, आज के लिए, ठीक है, आपने भी, भुटाँ चामर रिवेशन्स पर आपने, इसके अलावा, यह देखिए, यह news, वर्ट लेटिगा गवर्नर सीम रिफ्ट इन पमिलनार, हम लोग डिसकस किया था students, मैं, इसका आप slides पढ़ लिजेगा, डिसकस किया था, हम लोगों ने आज से चार-पाइट दिन पहले, अगरी कर रहा है, मुझे बताईए, तो यह देख लिजेगा फिर से, मैंने डिसकस किया था इस topic को डिटेल में, तो रही आया हुआ है, संडे को दो हिंदे में, और इसके अलावा देखिए, दॉक्टर दी पीचरीजन्स, और साथ में स्टुडेंट्स, देखिए, टॉंगा, आइलेंड, एरॉप्शन, और मौंट सेंट हैलन्स के बीच में, सिमेरिटीज, और इसके लावा मेगाले में, क्या-क्या नए चीज़ें, और इसके लावा गंगा सागर मेला के बारे में, और इसके आज के लिए इतना ही काफी है, कल सुबर मिलते हैं लोग, और ये शान को अगर पॉसिबल रहा तो एक आर्टिकल एडिटोरियल डिस्कस करेंगे, डिजिटल डिस्क्रिमेशन के उपर, आया हुए बहुत अच्छा डिटोरियल, आया हुए हैं, ठीक है, इसी साथ सेवा समा